जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। आज की इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं 17 अगस्त 2023 को सूर्य चंद्र राशि कर्क से निकलकर अपने स्वामित्व वाली सिंह राशि में प्रवेश कर रहे हैं। तो ऐसे में सूर्य का यह राशि परिवर्तन धनु राशि के लोगों को किस तरह से प्रभावित करेगा, जानेंगे आपके व्यापार, व्यवसाय, नौकरी, शिक्षा, स्वास्थ्य, पारिवारिक जीवन, प्रेम जीवन और दाम्पत्य जीवन सभी के बारे में। दोस्तों आगे बढ़ें इससे पहले आपसे निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें और जुड़ जाएँ हमारे चैनल के साथ। दोस्तों सूर्य अपनी ही राशि सिंह में प्रवेश कर रहे हैं, यानी सूर्य यहाँ महाबलशाली होंगे, क्योंकि जब कोई ग्रह अपनी राशि में विराजमान होता है तो वह मजबूत स्थिति में होता है और यहाँ सूर्य अपनी ही राशि सिंह में विराजमान होंगे। धनुराशि के लोगों के लिए नवम भाव में सक्रिय अवस्था में होंगे और सबसे अच्छा भाव नवम भाव कहलाता है, क्योंकि इसे भाग्य भाव कहते हैं। 17 अगस्त 2023 की दोपहर एक बजकर तेईस मिनट पर सूर्यदेव अपनी राशि में प्रवेश कर जाएँगे। सूर्य को आत्मा का कारक माना जाता है, जो कि हमारी आत्मा का प्रतिनिधित्व करते हैं। मनुष्य जीवन में सूर्य मान सम्मान, स्वाभिमान, अहंकार, कैरियर आदि के कारक हैं। साथ ही यह समर्पण, जीवन शक्ति, इच्छा शक्ति, नेतृत्व क्षमता, सामाजिक मान सम्मान आदि को नियंत्रित करते हैं। सूर्य की राशि सिंह सरकार, प्रशासन, स्वाभिमान, महत्वाकांक्षा, नेतृत्व क्षमता, आत्मकेंद्रित प्रवृत्ति, घमंड, शो, ग्लैमर, रचनात्मकता, कला, लग्जरी आदि का प्रतिनिधित्व करती है। सूर्य का यह गोचर सरकारी और सत्ता वर्ग के लोगों के लिए काफी अच्छा साबित होगा। नेता, राजनेता अपनी शक्तियों का उपयोग सामाजिक कल्याण के लिए कर सकते हैं। धनुराशि के लोगों के लिए सूर्य कुंडली में नौवें भाव के स्वामी हैं और ये आपके नौवें भाव में ही गोचर कर रहे हैं, जो कि लंबी यात्राओं का, तीर्थ स्थान का, भाग्य का भाव है। तो ऐसे में सूर्य आपके लिए भाग्येश रहेंगे, यानी कि आपको भाग्य का पूरा पूरा साथ मिलेगा, जिसके परिणाम स्वरूप आपको अच्छे लाभ की प्राप्ति होगी और पेशेवर जीवन में आपको अपने परिवार का पूरा सहयोग मिलेगा और पेशेवर रूप से आप काफी मजबूत होंगे। कार्यस्थल पर आपको आपके साथी सपोर्ट करेंगे।
कामकाज में अच्छी सफलता आपको मिलेगी और अच्छा लाभ भी आपको मिलेगा। इस दौरान आप दूसरों को प्रभावित करने में भी सक्षम होंगे। साथ ही आपके अंदर जो बात करने का कौशल है, वो काफ़ी गजब का होगा। लोग आपकी बातों से प्रभावित होंगे। जो छात्र बाहर जाकर पढ़ाई करने की योजना बना रहे हैं, उनकी यह योजना सफल होगी। पिता, गुरु का पूरा आशीर्वाद आपको मिलेगा। इस दौरान धार्मिक यात्राओं पर जाने के योग बनेंगे, जो आपके लिए लाभदायी साबित होंगी। धार्मिक कार्यों में आप बढ़ चढ़कर हिस्सा भी लेंगे। इस दौरान ज़्यादा से ज़्यादा अच्छा करने का प्रयास करेंगे। नौवें भाव में बैठे सूर्य की दृष्टि तीसरे भाव पर होगी तो ऐसे में आपके आत्मविश्वास में वृद्धि होगी, साहस और पराक्रम में भी वृद्धि होगी, ऊर्जा का स्तर उच्च होगा और धनुराशि के लोगों के बातचीत का तरीका काफ़ी प्रभावशाली होगा। भाई बहनों का भी पूरा सपोर्ट आपको मिलेगा। यहाँ स्थित सूर्य की युति बुध के साथ होगी तो ऐसे में बुद्धादित्य योग भी बनेगा। और यह भाव सबसे अधिक लाभकारी भाव है और इसमें जब कोई ग्रह होता है तो कोई भी सफलता को नहीं रोक पाता है। तो यहाँ दोनों ग्रहों की युति आर्थिक और सामाजिक दृष्टि से आपके लिए लाभकारी साबित होगी। इस दौरान आपके ज्ञान में वृद्धि होगी और आप अपनी सूझबूझ से अपने कार्य क्षेत्र में अच्छा प्रदर्शन करने में सफल होंगे। नवम भाव में बनने वाला बुद्धादित्य योग आपके लिए राजयोग से कम नहीं होगा। आपको सभी सुखों की प्राप्ति होगी, रुके हुए कार्य पूर्ण होंगे, फंसा हुआ धन वापस मिलने के योग बनेंगे। परिवार में एक दूसरे के प्रति प्रेम भाव बढ़ेगा और संतान पक्ष से भी कोई सुखद समाचार आपको मिलेगा। तो ऐसे में समय काफ़ी महत्वपूर्ण होगा। इस दौरान आपके भाग्य का पूरा पूरा साथ मिलेगा, जो आपके मान सम्मान में भी वृद्धि करेगा और आर्थिक स्थिति को काफ़ी मज़बूत करेगा। तो दोस्तों, ऐसी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहें। चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर।